WhatsApp call connecting problem दोस्तों अगर आपको भी WhatsApp के उपर call जो है आपकी connecting पर अटक जाती है आप चाहे फाइस call करते हो या फिर वीडियो call करते हो आपको ये problem देखने को मिल जाती है आपकी call जो है connecting पर stuck हो जाती है आज मैं आपको बताऊंगा इस problem को आप जो है कैसे solve कर सकते हो आप मैं आपको बताऊंगा दोस्तों आप WhatsApp की call यहां पर connecting आपको शो कर रहा है तो आप जो है इस problem को हम जो है कैसे fix out कर सकते हैं आपके पास कोई भी mobile और एडमी भी वी वो पूस हैंसिंग या फिर दोस्तों Realme का आपको इस problem जो है solve करना चाहते हो इस problem से आप जो है face कर रहे हो WhatsApp के ऊपर जोस्तों आपको यहां पर आपकी call जो है connecting शो हो जाती है तो चले मैं आपको बता देता हूं इस problem को हम जो है कैसे solve कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं तो आपका जो है internet भी काफी अच्छे तरीके से चल जाता है फिर भी आपको यह connecting क्यों आ जाता है मैं आपको बता देता हूं तो सबसे पहले दोस्तों इसका पहला reason होता है कि आपका WhatsApp clear catch नहीं होता है मतलब कि दोस्तों मैं आपको कहना चाहरा हूँ कि आप WhatsApp काफी सालों से काफी time से use करते आ रहे हो तो आप दोस्तों WhatsApp ने कुछ नहीं update लाता है तो यसे में आपको अपने WhatsApp को clear catch करना जरूरी है जैसे कि WhatsApp पे नहीं ने update आते जाते तो आपका WhatsApp के अंदर डेटा रहता है तो ज्यादा तरह WhatsApp यूज करने से आपका यहां पे data भी फूल हो सकता है जैसे कि clear catch करने का time आ जाता है जैसे कि clear catch क्या है मैं आपको बता देता हूँ सबसे परे मोबाल की settings जो ओपन करो अब यह setting करने के बाद मुझे comment box में जरूर बताना कि आपका call कभी भी connecting में नहीं आटेगा ठीक है आप connecting की problem ही नहीं आएगी जैसे मोबाल की settings उपन करो मोबाल सेटिंग से उपन करने के बाद यहां पर इस प्रोल डाउन करो स्ब्रोडबर करके आपको Apps option डू लेना यह रहा तो WhatsApp आ चुका है, आपको WhatsApp को सर्च करना है, WhatsApp application सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर चले जाना है, यहाँ पर storage को एक option देखने को मिलेगा, इस storage के option पर आपको क्लिक करना है, आप जैसे storage को पर क्लिक करोगे तो आप दियान से देख लेना, फिर आपके पूरे के पूरे chats भी दियान से तोड़ा देख लो, ठीक है, यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर मुबाइल डाटा एंड वाइफा एक option मिलेगा, इस option पर क्लिक करो, यहाँ पर आपको एक option में देखने को मिल जाता है, बैग्ग्राउंड डेटा, तो बैग्राउंड डेटा आपको यहाँ से इसका off करना है, दुबारा से इसको on करना है, उसके बाद एक option देखने को मिलेगा, unrestricted data, तो देखो unrestricted data use कुछ इस तरगे से option देखने को मिलेगा, इस option को भी on करो, और इसको भी off करो, ठीक है, अब यह करने के बाद यहाँ पर देखो, यहाँ से back चले जाओ, सा हमें सारी settings reset करना है, बस, WhatsApp को clear data मत करना, ठीक है, अब यह करने के बाद, अभी आपको क्या करना है, ऐसे आपको ऐसे नीचे करना है, मोबाल को देखो, ऐसे, तो आपको नीचे करने के बाद, आपको यहाँ पर बताय दो, क्या करना है, ठीक है, यह one second रूग लो, यहाँ पर अब आपको यहाँ पर ऐसे नीचे करने के बाद, अब आपको यहाँ पर एक option देखने को मिलता है, aeroplane mode, देखो, इस mode को on करो, और यहाँ से इसको off करो, फिर WhatsApp को अब जो अपने data को on करो, ठीक है, data on करने के बाद, अभी आपको play store का application open कर लेना है, अब play store का application open करने के WhatsApp, अब देखो, यहाँ पर आपको सर्च करना है WhatsApp, WhatsApp जैसे सर्च करोगी तो आपको WhatsApp के उबर एक update नजर आएगा, तो अपने WhatsApp को आपको अपडेट करना है, WhatsApp अपडेट करने से क्या होगा, कि दोस्तों, आपकी जो कोई भी दिखकर या फिर कोई भी प्रॉब्लम रहती है, WhatsApp क किसी बंदे को कॉल करता हो, थाह जैसे यहां पे देखो, मैं भी call करता हूँ, तो देख न, भी अब आप मैं भी आपे किसी को जाके call करता हो, तो देखो, मेरी ग ихy जो connection नहीं होगी ठीक है अभी आपका जो आपका अच्छे तरीके से चल जाएगा ओके कुछ भी नहीं आपका जो आपको आपको कोई भी तेंचन की बात नहीं आएगा तो यह सेटिंग को कर लो आपको problem solve हो जाएगा मिलते हैं guys किसी नए वीडियो के साथ